हेलो एवरीवन, गणपति बाप्पा का आगमन होते ही हमें होता है कि हर रोज़ अलग प्रकार के नैवेद्य बनाए, पर कई लोगों को बाहर के काम, वर्किंग वुमन होती है जिसे टाइम नहीं होता है, तो कौन सा प्रसाद करें। तो आज मैं 15 से 20 मिनट में तैयार होने वाला और एक बार करके रखोगे तो 8 दिन तक स्टोर कर पाओगे ऐसे रवा के modak शेयर करूंगी। एकदम सॉफ्ट और मुंह में डालते ही मेल्ट होने वाला, झटपट से तैयार होने वाला, इससे कम टाइम में और टेस्टी modak कहाँ पे मिलेंगे। तो चलिए गणपति बाप्पा का नाम लेकर शुरू करते हैं। रवा के modak बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए बारीक रवा। अब ये रवा को रोस्ट करना है। कढ़ाई में लेना है 4 टेबलस्पून घी। घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें 1 कप बारीक रवा ऐड करेंगे। रवा बारीक ही लेना है। अगर आपके पास बारीक रवा नहीं है, मोटा वाला है, तो आप इसे मिक्सी में ग्राइंड करके यूज़ करोगे तो भी चलेगा। ये रवा को एकदम स्लो फ्लेम पर हल्की रोस्ट होने की स्मेल के साथ, पर कलर चेंज नहीं होने देना है, तब तक रोस्ट करना है। तो यहाँ पर हमें रवा को स्लो फ्लेम पर कलर को चेंज नहीं करते रोस्ट करेंगे तो रवा हल्का फुल्का हो जाएगा और modak एकदम टेंडर और फ्लेकी बनेगा। इतना रवा रोस्ट करने में मुझे 7 से 8 मिनट लग गई है। एकदम स्लो फ्लेम पर रवा अच्छी तरह से रोस्ट हो गया है। अब इसमें एक चौथाई कप दूध लिया है, मलाई के साथ लिया है। हल्का गर्म दूध में केसर को सोख करके रखा था, ये दूध इसके अंदर ऐड करेंगे। दूध डालकर उसे 3 से 4 मिनट के लिए अच्छे से चला लेना है। अगर आपको दूध का यूज़ नहीं करना है तो आप इसकी जगह पर एक चौथाई कप पानी को भी ले सकते हैं। 2 से 3 मिनट तक अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया है, एकदम टेक्सचर चेंज हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे 3/4 कप चीनी। हम कम मीठा खाते हैं इसलिए 3/4 कप ऐड किया है। आप 1 कप तक चीनी ले सकते हैं। 2 से 3 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर उसे पकाएंगे। चीनी डालने के बाद गैस की फ्लेम को हाई नहीं करनी है, नहीं तो चीनी तुरंत मेल्ट होते ही कलर चेंज हो जाएगा। 2 मिनट हो गई है, चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। गैस को बंद कर देंगे और इसमें 1 टीस्पून के करीब इलायची का पाउडर ऐड करेंगे और थोड़े से पिस्ता डालेंगे। दिखने में अच्छा लगे इसलिए मैंने पिस्ता ऐड किया है। अगर आपने नहीं डाला फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मिक्स कर लेंगे और उसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ठंडा होने के लिए साइड कर देंगे। सूजी का मिश्रण ठंडा हो रहा है तब तक modak के अंदर स्टफ़ करने के लिए स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। एक चॉपर में ऐड करूंगी 12 से 14 काजू, 12 से 14 बादाम ऐड करेंगे, थोड़े से पिस्ता ऐड करेंगे, 2 बड़ी चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप जो भी पसंद करें वो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इलायची का पाउडर डालेंगे और 2 टेबलस्पून गुड़ का पाउडर या तो ग्रेट किया हुआ गुड़ ऐड करेंगे और उसे ग्राइंड कर लेंगे, थोड़ा कोर्स ग्राइंड करेंगे। और ये देखिए हमारी स्टफिंग रेडी हो गई है। बाइंडिंग भी अच्छी तरह से हो रही है और इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बनाकर रेडी करेंगे। आपके modak का मेकर जिस साइज़ का हो इसके अकॉर्डिंग बॉल्स रेडी करें।
बॉल्स बनाएंगे तो modak में अच्छी तरह से स्टफ़ कर पाएंगे। सारे बॉल्स को रेडी कर ली है और यहाँ पर सूजी का मिश्रण भी ठंडा हो गया है तो उसमें भी बाइंडिंग अच्छी तरह से आ रही है। ऐसा ही मिश्रण चाहिए, बहुत गीला भी नहीं। दूध का हमने जितना माप लिया है वो एकदम परफेक्ट है। तो यहाँ पर मैं ऐसे वाला मेकर का यूज़ कर रही हूँ। पहले इसे घी से ग्रीस कर लेंगे। चार से पाँच modak हो जाए उसके बाद घी लगाए। हर एक modak के बाद घी लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब बीच में एक केसर का धागा डालूंगी, इसके अंदर ये स्टफिंग भर देंगे। शुरुआत में थोड़ा-थोड़ा कम ऐड करेंगे, पहले इसे बंद कर देंगे। बंद करके स्टफिंग को इस तरह से प्रेस करेंगे, अच्छी तरह से प्रेस कर लेंगे ताकि शेप अच्छे से आ जाए। उसके बाद ये बॉल उसके अंदर स्टफ करेंगे। फिर ये रवा का मिश्रण उसके ऊपर डालेंगे। उसे मैंने अच्छी तरह से सेट करके लिया है। अब मेकर को खोलेंगे तो ये देखिए एकदम ब्यूटीफुल modak बन के रेडी हो गए हैं। तो सारे modak को इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेंगे। इस मेथड से हमारे ये स्वादिष्ट, झटपट और मुंह में घुल जाने वाले सूजी के modak बिल्कुल है तैयार। इसका टेस्ट आपको इतना अच्छा लगेगा कि आप मावा के modak खा रहे हैं ऐसा लगेगा। और ये modak है वो छः से सात दिन तक दूध का यूज़ किया है, फिर भी फ्रिज में आराम से स्टोर हो सकते हैं। बप्पा पक्का खुश हो जाएंगे प्रसाद खा के, तो आप ज़रूर से ट्राई करो। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब टू माय चैनल। मैं फिर से मिलूंगी जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and stay happy.